हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों 1000 क्वेश्चन की हम ये सीरीज आप तक लेकर आए हैं। जैसा कि दोस्तों आपको पता है MPPSC का एग्जाम होना है अभी हाल ही में जनवरी में, तो उससे पहले हम ये 1000 क्वेश्चन की सीरीज आप तक लेकर आए हैं। और दोस्तों मैं प्रॉमिस करता हूं आपको 1000 क्वेश्चन मैं आपसे करा कर रहूंगा। और दोस्तों इसमें हमने PYP, expected question, current affair के कुछ क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट फैक्ट भी जोड़े हैं दोस्तों, जिससे आपके एग्जाम में आने वाले जो भी फैक्ट होते हैं या फिर जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूं उनमें से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो दोस्तों बिना समय गवाए सबसे पहले चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का कौन सा स्थान है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों दूसरा, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का देश में दूसरा स्थान है। दोस्तों अगर दूसरा स्थान है मध्यप्रदेश का तो पहला स्थान है किसका, इसके बारे में बता दें तो पहला स्थान है दोस्तों राजस्थान का। क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का दूसरा स्थान है देश में और राजस्थान का पहला स्थान है। सेकंड क्वेश्चन, मध्यप्रदेश का विभाजन किस वर्ष किया गया था? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों 2000 को। 1 नवंबर 2000 को मध्यप्रदेश का विभाजन किया गया था और मध्यप्रदेश से विभाजित होकर छत्तीसगढ़ एक अलग राज्य बन गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभाजन के बाद मध्यप्रदेश की सीमा कितने राज्यों से मिलती है? तो इसका सही ऑप्शन है 5 राज्यों से। विभाजन के बाद मध्यप्रदेश की सीमा 5 राज्यों से मिलती है। अब ये दोस्तों 5 राज्य कौन है आपको इनके बारे में बता दें तो ये 5 राज्य हैं। पहला है गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। ये 5 राज्य हैं जिनकी सीमा मध्यप्रदेश राज्य से लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यप्रदेश में प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च शालाओं की संख्या कितनी है? तो इसका सही ऑप्शन है बयासी हजार। बयासी हजार शालाएं हैं मध्यप्रदेश में कुल। तो आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। दोस्तों आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें कि जितने भी मैं आप क्वेश्चन करा रहा हूं इनमें से लगभग लगभग दोस्तों आपने बहुत से क्वेश्चन पढ़े भी होंगे और आपको कोई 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 क्वेश्चन के आंसर आते भी होंगे, लेकिन दोस्तों इसके बाद जो वीडियो आएंगे आपके लिए वो दोस्तों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि उनमें मैं आपको एक भी ऐसा क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा जो आपने कभी पढ़ा हो। दोस्तों एक्सपेक्टेड और पीवाईपी क्वेश्चन इसीलिए मैं लेकर आया हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में जिला सरकार के अधिकार किसको दिए गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है जिला योजना समिति। जिला योजना समिति को मध्यप्रदेश में जिला सरकार के अधिकार दिए गए हैं। मध्यप्रदेश के पहले समाचार पत्र का नाम क्या है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है मालवा अखबार। मालवा अखबार मध्यप्रदेश का पहला समाचार पत्र है। दोस्तों आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, मालवा अखबार जो है वह ऑथराइज्ड तरीके से बनाया गया अखबार था। इससे पहले दोस्तों ग्वालियर बजट गजट के नाम से भी एक समाचार पत्र आया था, लेकिन वो ऑथराइज्ड तरीके से नहीं था, इसलिए इस समाचार पत्र को कैंसिल करके मालवा अखबार समाचार पत्र को मध्य प्रदेश का पहला समाचार पत्र का नाम दिया गया। और दोस्तों यह इंदौर से प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय नोट प्रिंटिंग प्रेस कहाँ पर है? तो इसका सही ऑप्शन है देवास में। मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय नोट प्रिंटिंग प्रेस देवास जिले में स्थित है। अब दोस्तों बात आई है देवास की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट देवास के बारे में बता दें। मध्य प्रदेश की पहली और प्रदेश की सर्वाधिक पाँच चक्कियाँ देवास जिले में ही स्थित हैं। लेदर कॉम्प्लेक्स के लिए देवास जिला प्रसिद्ध है। दोस्तों आपको बता दें क्योनी वन्यजीव अभ्यारण्य भी देवास जिले में ही स्थित है। और एक और दोस्तों बागली, जहाँ पर काली सिंध नदी का उद्गम स्थल है, यह भी देवास जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको देवास के बारे में याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो उसका सही ऑप्शन मलाजखंड तावा खदानें किस जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है बालाघाट जिले में। मलाजखंड तावा खदानें हैं जो वह बालाघाट जिले में स्थित हैं। अब दोस्तों बात आई है बालाघाट की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बालाघाट के बारे में बता दें। दोस्तों बालाघाट का जो तात्पर्य है उसका होता है बाला मतलब उत्तम। दोस्तों तो उत्तम घाट इसका एक पूर्व नाम भी है। उड़ती चिड़िया के समान दोस्तों इसका जो मैप है वह है, जिसके कारण इसे शिकारियों का स्वर्ग भी कहा जाता है। दोस्तों यह जबलपुर संभाग का एक जिला है। तांजी का किला, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान और वन राज्यिक महाविद्यालय, ये तीनों दोस्तों बालाघाट जिले में स्थित हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बैगा नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बैरियर एल्विन। बैरियर एल्विन ने बैगा नामक पुस्तक लिखी है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है मध्य प्रदेश में बैगा नामक एक जनजाति है और उसी के ऊपर बैरियर एल्विन ने एक पुस्तक लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है शिवपुरी। मध्य प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान है शिवपुरी। अब दोस्तों बात आई है शिवपुरी की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको शिवपुरी के बारे में बता दें। दोस्तों शिवपुरी ग्वालियर संभाग का एक जिला है। क्वारी, सिंध और महुआ प्रवाहित होने वाली जिले की प्रमुख नदियाँ हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश की प्रथम पर्यटन नगरी के रूप में यह विख्यात है। माधव राष्ट्रीय उद्यान भी शिवपुरी जिले में ही स्थित है। दोस्तों आपको बता दें कत्था निर्माण उद्योग और सांख्या राजे सिंधिया क्षत्रिया। और एक और दोस्तों इंपोर्टेंट फैक्ट है कि भारत का प्रथम सौर चलित टेलीफोन एक्सचेंज, ये सभी दोस्तों शिवपुरी जिले में ही स्थित है। तो एक और दोस्तों करेरा सोन पक्षी अभ्यारण्य, ये भी शिवपुरी जिले में ही स्थित है। तो इतने ये फैक्ट आपको दोस्तों याद रखने हैं, इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। जैसे मैंने लास्ट बताया करेरी सोन पक्षी अभ्यारण्य कहां पर स्थित है, तो इसका सही ऑप्शन है शिवपुरी। तो आप ऐसे फैक्ट से भी याद कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट टाइम मैं आपको इसके साथ जो नेक्स्ट स्लाइड होगी उसमें आपको फैक्ट के साथ बता दूंगा कि कितने कितने फैक्ट किस किस जिले में हैं, तो वो आप इजीली पढ़ सकेंगे और आपको जल्दी याद भी हो जाएगा। मैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है पचमढ़ी। पचमढ़ी मध्य प्रदेश का सबसे वर्षा वाला स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है छिंदवाड़ा। छिंदवाड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। अब दोस्तों बात आई है छिंदवाड़ा की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको छिंदवाड़ा के बारे में बता दें। दोस्तों देश का प्रथम मसाला पार्क छिंदवाड़ा में ही खोला गया था। पातालकोट जहां पर भारिया जनजाति प्रमुख रूप से पाई जाती है, यह भी छिंदवाड़ा जिले में ही स्थित है। प्रमुख कोयला खदानें भी छिंदवाड़ा जिले में ही स्थित हैं। दोस्तों आपको बता दें जो पेंच राष्ट्रीय उद्यान है यह भी छिंदवाड़ा में ही स्थित है। और हमारे जो वर्तमान जो मुख्यमंत्री हैं श्री कमलनाथ जी, ये छिंदवाड़ा जिले के ही रहने वाले हैं। तो इतने इंपोर्टेंट फैक्ट आपको इसके बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है दतिया। दतिया क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला है। दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, आप इस क्वेश्चन का आंसर जानते होंगे कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है, लेकिन दोस्तों आपको ये चीजें याद तो हो जाती हैं, लेकिन बाद में जब ऑप्शन ऐसे आते हैं तो आप भूल जाते हैं। जैसे आपको छोटे-छोटे जिलों के ऑप्शन दे दिए जाएंगे, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए दोस्तों एक बार आप लास्ट टाइम पढ़ लें, इसके बाद जो भी वीडियो आएंगे उसमें आपको ये क्वेश्चन इतने ईजिली और इतने स्मूथ क्वेश्चन आपको नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? तो इसका सही ऑप्शन है ताज उल मस्जिद। ताज उल मस्जिद मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जंक्शन कौन सी है? तो इसका सही ऑप्शन है Itarsi junction. Itarsi junction Madhya Pradesh की सबसे बड़ी जंक्शन है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला भंडारक क्षेत्र कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है सुहागपुर। सुहागपुर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला भंडारक क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है भिंड। मध्य प्रदेश का सबसे कम वर्षा वाला जिला है भिंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राजमार्ग कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है एन एच सेवन टू सिक्स। यह मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राजमार्ग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग कौन सा है? दोस्तों कंफ्यूज मत होना, अभी हमने इससे पहले जो क्वेश्चन किया था वह क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला था। अब क्वेश्चन आया है दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है होशंगाबाद संभाग। होशंगाबाद संभाग क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग है। अब बात आई है होशंगाबाद जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट होशंगाबाद जिले के बारे में बता दें। दोस्तों इसकी स्थापना होशंग शाह गोरी ने 15वीं शताब्दी में की थी। नर्मदापुरम का, यानी जो दोस्तों होशंगाबाद है, इसे नर्मदापुरम संभाग के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों नर्मदा और तवा प्रमुख नदियां हैं होशंगाबाद की। पचमढ़ी जो प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है यह भी होशंगाबाद में ही स्थित है। इसके अलावा दोस्तों सतपुड़ा की रानी उपनाम के नाम से भी इसे जाना जाता है। प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व भी होशंगाबाद में ही खोला गया था। दोस्तों जो धूपगढ़ है वह मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है और वह होशंगाबाद जिले में ही स्थित है। तो इतना आपको होशंगाबाद के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग है जबलपुर। अब दोस्तों बात आई है जबलपुर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट जबलपुर के बारे में बता दें। दोस्तों नर्मदा यहाँ की सबसे प्रमुख नदी है और जो भेड़ाघाट है वह जबलपुर में ही स्थित है। जबलपुर को प्राचीन काल में त्रिपुरी महाकौशल के नाम से जाना जाता था। मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी के नाम से भी जबलपुर को जाना जाता है। दोस्तों यह प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा जिला है। एक और दोस्तों इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें जबलपुर के बारे में, भारत का पहला झंडा सत्याग्रह जो 1923 में हुआ था वह जबलपुर में ही किया गया था। गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस फैक्ट्री यह भी जबलपुर में ही स्थित है। भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र इसे भी जबलपुर में ही बनाया गया है। दोस्तों बरेला में रानी दुर्गावती की समाधि स्थित है। तो इतने इंपोर्टेंट फैक्ट दोस्तों आपको याद रखने हैं, आपके किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं जबलपुर के बारे में, तो इतने फैक्ट आपको याद जरूर रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में किस सबसे ज्यादा वन वृक्ष पाए जाते हैं? तो यहाँ पर दोस्तों पेड़ लिखना भूल गया, तो इसका सही ऑप्शन है सागौन। सागौन के पेड़ के वन वृक्ष सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे ज्यादा सिंचाई वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। ग्वालियर मध्य प्रदेश का सबसे ज्यादा सिंचाई वाला जिला है। अब दोस्तों बात आई है ग्वालियर की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको ग्वालियर के बारे में बता दें। दोस्तों ग्वालियर के किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। ये सबसे बड़ा और सबसे इंपोर्टेंट फैक्ट है। घाटी गाँव सोनचिड़िया अभ्यारण्य भी ग्वालियर में ही स्थित है। तो दोस्तों ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए। इसके बाद तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, रानी लक्ष्मीबाई के स्मारक भी ग्वालियर में ही बनाया गया है, जो प्रदेश में सबसे बड़ा है। तीसरा दोस्तों, भारत का सूर्य मंदिर, जो दूसरा सूर्य मंदिर है, वह ग्वालियर में ही स्थित है। इसके अलावा दोस्तों तानसेन की समाधि, जयविलास महल, गुजरी महल, मोती महल और सास बहू का मंदिर, ये सभी ग्वालियर में ही स्थित हैं। दोस्तों अभी जितने इंपोर्टेंट फैक्ट बताए हैं ना, आप एक भी इंपोर्टेंट फैक्ट अगर मिस कर दिया तो आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत लॉस हो जाएगा। इसके अलावा ग्वालियर के कुछ और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता रहा हूं। रानी लक्ष्मीबाई शारीरिक परीक्षण केंद्र भी, जो भारत का प्रथम परीक्षण केंद्र है, यह ग्वालियर में ही बनाया गया है। गैस पर आधारित पहला विद्युत गृह भांडेर यहीं पर बनाया गया है। तो ये भी दोस्तों कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट हैं ग्वालियर के बारे में। जितने भी अभी मैंने आपको फैक्ट बताए हैं, आप एक भी मिस ना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे कम सिंचाई वाला जिला कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है डिंडोरी। डिंडोरी प्रदेश का सबसे कम सिंचाई वाला जिला है। मध्य प्रदेश का सबसे नीचा स्थान कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है नर्मदा सोन घाटी। नर्मदा सोन घाटी मध्य प्रदेश का सबसे नीचा स्थान है सिंचाई के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे लंबा पुल किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है तवा नदी पर। प्रदेश का सबसे लंबा पुल तवा नदी पर बनाया गया है। मध्य प्रदेश का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है गंज बासोदा। गंज बासोदा मध्य प्रदेश का सबसे गर्म स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृगेंद्र नाथ गुफा किस जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है रायसेन। रायसेन जिले में मृगेंद्र नाथ गुफा स्थित है। अब दोस्तों बात आई है रायसेन की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको रायसेन के बारे में बता दें। जो दोस्तों सांची के जो स्तूप है, यह रायसेन जिले में ही स्थित है और इसे विश्व विरासत के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा दोस्तों भीमबेटका की गुफाएं जो यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत सूची में शामिल की गई हैं, ये भी रायसेन जिले में ही स्थित हैं। भोजपुर जो परमार राजाओं का सबसे प्राचीन स्थल रहा है और प्रसिद्ध स्थल रहा है, यह रायसेन जिले में ही स्थित है। इसके अलावा दोस्तों जो सम्राट अशोक सागर परियोजना है, इसे हलाली परियोजना के नाम से भी जानते हैं, यह रायसेन जिले में ही स्थित है। मंडीदीप प्रमुख औद्योगिक केंद्र है और देश का पहला ऑप्टिकल कारखाना भी मंडीदीप रायसेन जिले में ही लगाया गया है। कुमरा गांव, जहां से दोस्तों बेतवा नदी का उद्गम स्थल है, यह रायसेन जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों ये इतने इंपोर्टेंट फैक्ट आपको रायसेन के बारे में याद रखने हैं। आपसे एग्जाम में इनमें से कोई भी फैक्ट पूछा जा सकता है।
मत्स्य मत्स्येंद्र पीर की समाधि किस जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन जिले में मत्स्येंद्र पीर की उपाधि सॉरी समाधि स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के हॉकी प्लेयर के नाम क्या क्या हैं? तो दोस्तों ये चार नाम आपको याद रखने हैं। ये मध्य प्रदेश के हॉकी प्लेयर हैं जो इंटरनेशनल खेल चुके हैं। तो शंकर लक्ष्मण, रूप सिंह, रंजन नेगी और समीत दाद, ये चारों प्लेयर मध्य प्रदेश के हॉकी प्लेयर रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंडला किले को किस नदी ने चारों ओर से घेर रखा है? तो इसका सही ऑप्शन है नर्मदा नदी ने। नर्मदा नदी ने मंडला के किले को चारों ओर से घेर रखा है, यानी मंडला के पास से नर्मदा नदी गुजरती है। तो आपको ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गया। अगर आपसे पूछा जाए कि निम्न में से कौन सा किला है जो नर्मदा नदी के बाजू में बसा हुआ है, तो आप याद कर सकते हैं मंडला का किला। अब दोस्तों बात करते हैं करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चंस के बारे में। ये भी आपको दोस्तों एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सिर्फ मैंने वही पिक किए हैं इस वीडियो में। तो पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कहां महिला वेपन ड्रिल का आयोजन किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में महिला वेपन ड्रिल का आयोजन किया गया है। अब दोस्तों बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। झीलों के शहर के नाम से भोपाल को जाना जाता है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जो दोस्तों आठ सौ चौवन है, यह भोपाल में ही स्थित है। भारत भवन अठारह सौ बयासी में यह यहीं पर बनाया गया था। दोस्तों राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना भी भोपाल में ही की गई है। मोती मस्जिद यहाँ ग्वालियर भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों ताजुल मस्जिद जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भी भोपाल में ही स्थित है। अभी हमने क्वेश्चन कर भी लिया है ये। राजा भोज विश्वविद्यालय ये भी ग्वालियर में ही, सॉरी दोस्तों भोपाल में ही स्थित है। इसके अलावा दोस्तों विश्व की सबसे जो बड़ी सौर ऊर्जा संयंत्र है यह भोपाल में लगाया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भी भोपाल में ही लगाया गया है। प्रदेश का पहला सेलरित जैविक खाद्य संयंत्र भी भोपाल में ही लगाया गया है। इसके अलावा दोस्तों एक सबसे इंपोर्टेंट फैक्ट है, दो और तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट, साइनाइड नहीं है दोस्तों, मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों लोगों की मौत हो गई थी। और ये फैक्ट दोस्तों हर एग्जाम में, मध्य प्रदेश के हर एग्जाम में पूछा जाता है। आपको इसकी डेट याद रखनी है, गैस का नाम याद रखना है। डेट है दो और तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी और जो गैस रिसाव हुई थी उसका नाम है मिथाइल आइसोसाइनेट। तो इतने फैक्ट आपको भोपाल के बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो हज़ार उन्नीस में किस राज्य में सर्वाधिक एनआरआई वोटर हैं? तो इसका सही ऑप्शन है केरल में। केरल राज्य में 2019 में सबसे अधिक एनआरआई वोटर हैं, ये हाल ही में एक रिसर्च में पाया गया है। दोस्तों बात आई है केरल की, तो आपको मैप में केरल के बारे में बता दें। मैप में दोस्तों ये जगह केरल को दर्शाती है। केरल के कुछ और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें तो 1 नवंबर 1956 को इस राज्य की स्थापना की गई थी। अभी जो प्रेजेंट में गवर्नर है उनका नाम है आरिफ मोहम्मद खान और जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है पिनराई विजयन। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि केरल में राज्यसभा सीटें हैं 9 और लोकसभा सीटें हैं 20। तो इतना आपको केरल के बारे में याद रखना है, किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 में किस खिलाड़ी पर लगा आजीवन प्रतिबंध हटा लिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है एस श्रीसंत। 2019 में एस श्रीसंत पर जो आजीवन प्रतिबंध लगाया गया था वह 2019 में हटा लिया गया है। दोस्तों इन पर 2013 में आजीवन प्रतिबंध लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस राज्य की सिरसी सुपारी, यहाँ पर दोस्तों सिरसी सुपारी है, को जीआई टैग प्रदान किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है कर्नाटक। कर्नाटक की सिरसी सुपारी को जीआई टैग प्रदान किया गया है। अब दोस्तों बात आई है कर्नाटक की, तो आपको इसके बारे में बता दें कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु और कर्नाटक का फॉर्मेशन 1 नवंबर 1956 को किया गया था। दोस्तों यहाँ के गवर्नर है वजुभाई वाला और चीफ मिनिस्टर हैं बी एस येदियुरप्पा। तो दोस्तों इतना आपको कर्नाटक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 में भारत के सबसे बड़े और दुनिया के तीसरे सबसे बड़े दानी कौन से बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है अजीम प्रेमजी। अजीम प्रेमजी दुनिया के तीसरे और भारत के सबसे बड़े दानी बने हैं। इससे पहले दोस्तों दो और नाम हैं, यानी इनका तीसरा स्थान है। इससे पहले हैं वारेन बफेट और बिल गेट्स, और उसके बाद हमारे देश के अजीम प्रेमजी हैं जो दुनिया के तीसरे और भारत के सबसे बड़े दानी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस डांसर को 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है प्रभु देवा। प्रभु देवा को 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है और दोस्तों ये एक डांसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का सबसे बड़ा ब्रांड कौन सा बना है? तो इसका सही ऑप्शन है टाटा। भारत का सबसे बड़ा ब्रांड बना है टाटा। एक रिपोर्ट के अनुसार किस राष्ट्रीय उद्यानों में बाघों की प्रजनन दर सबसे अधिक है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में बाघों की प्रजनन दर सबसे अधिक है। दोस्तों बात आई है बांधवगढ़ की, तो आपको एक इंपोर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें, यह है मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित है और इसे 1968 में बसाया गया था। तो ये एक इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है।